ओके, तो यहाँ पे हमारे पास नया एक क्वेश्चन आया है जसराज दैया जी का। पंद्रह साल पंद्रह चाल इन्होंने लिखा है, साल लिखना चाहे। पंद्रह साल बाद देश के हालात पाकिस्तान जैसे हो जाते, पैसों का कोई वैल्यू नहीं रहेगा, एक करोड़ का वैल्यू पाँच लाख रहेगा। ठीक है, हो सकता है, डेफिनेटली हो सकता है पाकिस्तान जैसे हालात हो जाए, जिम्बाब्वे जैसे हालात हो जाए, श्रीलंका जैसे हालात हो जाए, या अफ़गानिस्तान जैसे हालात हो जाए, सीरिया जैसे भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है पाँच साल बाद। और अगर आपको इतना ज़्यादा बिलीफ है, मैं एक अच्छे वे में कह रहा हूँ, अगर आपको इतना ज़्यादा बिलीफ है कि ऐसे हालात हो सकते हैं, तो आपको बिल्कुल भी investment नहीं करना चाहिए, ना स्टॉक मार्केट में, ना डेट मार्केट में, कहीं भी नहीं, बिल्कुल भी investment नहीं करना चाहिए, ना रियल एस्टेट में करना चाहिए, ना गोल्ड में करना चाहिए। क्योंकि अगर ऐसे हालात हो जाएंगे तो आपके ज़मीन पे कोई और कब्जा कर लेगा। आप अगर गोल्ड में इन्वेस्ट मत समझो, फिजिकल गोल्ड में भी इन्वेस्ट करके रखते हो, घर से चोरी हो जाएगा। अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हो, पाकिस्तान जैसे हालात हो जाएंगे, डेट मार्केट में करते हो, डूब जाएगा पैसा। अगर आपको लगता है कि हमारे इंडिया के हालात वैसे हो सकते हैं, बिल्कुल भी आपको investment नहीं करना चाहिए। जितने भी लोगों को ऐसा लगता है, जितने भी लोगों को लगता है कि ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, आपको बिल्कुल भी investment, आप investment करते ही तब हो, आप इन्वेस्ट कर रहे हो इक्विटी मार्केट में या डेट मार्केट में इंडिया के अंदर में, इसका मतलब है आपको भरोसा है कि इंडिया सही रास्ते पे है, ग्रो कर रहा है और ग्रोथ होगी फ्यूचर में। पैसा आपका तभी बढ़ेगा जब इंडिया के अंदर में ग्रोथ होगी। और आपको लगता है कि अगर पाकिस्तान और श्रीलंका जैसे हालात हो जाएंगे तब तो investment, तब तो आप खुद को बेवकूफ़ बना रहे हो। अगर आपको एनालिसिस में ऐसा दिख रहा है कि श्रीलंका पाकिस्तान जैसे हालात हो जाएंगे और फिर भी आप पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, तो आप खुद को बेवकूफ़ बना रहे हो। या तो आपकी एनालिसिस गलत है, आप झूठा एनालिसिस कर रहे हो, गलत एनालिसिस कर रहे हो, या फिर आप ऐसे ही कुछ भी बोल दे रहे हो आके। दोनों में से एक ही चीज़ हो सकती है, या तो आपको अपने देश पे भरोसा हो सकता है, या तो आप पैसा इन्वेस्ट नहीं करोगे, यही चीज़ है। और मेरे अकॉर्डिंग तो जितने लोग ये जो न्यूज़ में आके बैठ के बोलते रहते हैं कि इंडिया डूब रहा है, इंडिया ख़त्म हो रहा है, इंडिया की इकॉनमी ख़त्म हो रही है और देश बेचा जा रहा है, ये सारी चीज़ों जो कह रहे हैं, ये सब कहने की बातें हैं। देखो, बड़े लोग जो हैं, बड़े लेवल के लोग हैं, वो ये सब सारी चीज़ें समझते हैं कि ये सब कुछ सिर्फ कहने की बातें हैं। जो middle class, lower middle class, lower class लोग हैं, इन चीज़ों पे वो लोग बिना कारण के लड़ते रहते हैं। क्योंकि अगर आप देखोगे तो जो लोग ये आके कहते हैं, जो लोग ये हल्ला मचाते रहते हैं, सबसे ज़्यादा उन्हीं का पैसा बिजनेसेस में इन्वेस्ट होता है, स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट होता है, इक्विटी मार्केट्स में इन्वेस्ट होता है, सबसे ज़्यादा उन्हीं का पैसा इन्वेस्ट होता है। अगर उनका बिलीफ सच में होता कि इंडिया डूबने वाला है, जो सरकार है वो सब कुछ बेच रही है, सब खत्म होने वाला है, अगर उनको सच में ऐसा बिलीफ होता तो वो एक रुपया भी इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे नहीं इन्वेस्ट करते।
सारे ही, अब देखो यहाँ पे मैं बोल ही दे दूँ, सारे ऑपोजिशन के नेताओं का भी देख लो, उनका भी काफ़ी सारा लाखों में, हजारों में नहीं, करोड़ों में पैसा इन्वेस्टेड है इक्विटी मार्केट्स के अंदर। क्यों? क्योंकि उनको भी पता है कि ग्रोथ अभी बहुत पॉसिबल है इंडिया के अंदर में, और हो भी रही है काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ, और इसीलिए वो इन्वेस्ट भी करते हैं। लेकिन क्योंकि वो हैं ऑपोजिशन में, गवर्नमेंट में, या जो जो भी गवर्नमेंट को, एक लोग, कुछ लोग गवर्नमेंट के अगेंस्ट में बोलेंगे, कुछ लोग गवर्नमेंट के फेवर में बोलेंगे, तो आपको इन सब चीज़ों में नहीं पड़ना है। आप जो मिडिल क्लास हो, लोअर मिडिल क्लास हो या लोअर क्लास हो, मैं भी हूँ, सिर्फ आपको नहीं कह रहा हूँ, तो हमें अपना दिमाग खोलकर सोचना है और इन्वेस्ट करना है। उनका वो काम है, वो सरकार को गाली देकर या कुछ भी करके उनको उस पैसे आ रहे हैं उस चीज़ से, उनका काम ही वही है, उनका जॉब ही वही है, तो वो तो बोलेंगे ही बोलेंगे। लेकिन आपको देखना है कि क्या वो सच है या गलत है। अगर आप भी, आपको लगता है कि एकदम सच है तो आपको बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। <laughs> और आप भी ये चीज़ें समझते हो कि उनका वही काम है कि न्यूज़ चैनल पे आके उल्टा सीधा बोलना, उसी बात की पार्टी पैसे देती है उनको। ये चीज़ें समझो। अगर उनकी बातों में आके रह जाओगे तो उनके पास तो करोड़ों में पैसा पड़ा भी हुआ है, करोड़ों में पैसा इन्वेस्टेड भी है, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता इन सारी चीज़ों से। लेकिन आपको फ़र्क पड़ता है। तो थोड़ा दिमाग खोल कर समझो। जितने भी लोग इन सारी चीज़ों में पड़े रहते हो उनको लड़ने दो, उनको बोलने दो जो बोलना है आपको। आप यहाँ पे जो नॉर्मल लोग हो, नॉर्मल जो पर्सन है, उनको वो, उनके पास उतना पैसा पड़ा हुआ नहीं है कि वो पॉलिटिकल डिबेट में जाके और उन चीज़ों को समझे और उन चीज़ों के लिए सोचे और काम करे। आपको अपने लिए यहाँ पे काम करना है, अपने लिए पैसा बनाना है। तो पाकिस्तान बन जाएगा, श्रीलंका बन जाएगा, जिम्बाब्वे बन जाएगा, ये सब सारी चीज़ें छोड़ो। अगर आपको सच में लग रहा है बन जाएगा तो फिर मत करो इन्वेस्ट। हमेशा ही कहता हूँ कि अगर आपको भरोसा है इंडिया पे कि ग्रोथ हो सकती है तो ही इन्वेस्ट करो, नहीं है भरोसा तो मत करो। खुद को कम से कम बेवकूफ़ मत बनाओ।